सो हे गाइज, आप लोगों को सेवेंथ episode में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप सभी को सिखाऊंगा एडवांस लेवल में आप लोग कैरेक्टर को कैसे चला सकते हो, ठीक है। एडवांस जैसे कि जो लोग भी बिगिनर, जैसे कि बेसिक्स लेवल में जो भी लोग सीख लिए हैं वो बहुत ही अच्छी बात है। एंड आज मैं आप सभी को एडवांस लेवल में सिखाऊंगा कि कैसे आप लोग जो है एडवांस लेवल में एक कैरेक्टर को चला सकते हो। एंड उस कैरेक्टर को अगर आप लोग चलाना सीख गए हो तो इसको चलाना आप लोगों को बहुत ही आसान लगेगा। और दोस्तों ये जो आप लोगों को चलाना सिखाऊंगा, आप लोग देखोगे तो हाँ बोलोगे कि हाँ आकाश भाई ये तो बिल्कुल रियल इंसानों के जैसा चल रहा है भाई। तो ऐसा मैं आप सभी को सिखाऊंगा। तो इस episode को पूरा देखना, मिलते हैं आपको episode के लास्ट में। तो चलिए अपना ड्रॉ कार्टून टू ओपन कर लीजिए। और जैसे कि पिछले episode में हमने न्यू कार्टून पे क्लिक किया, चलिए ठीक है, इधर हम क्या करेंगे, इधर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और इधर एडिट सीन पे क्लिक करेंगे और इधर साइन साइज, सीन साइज पे जाएंगे और सबसे लास्ट में आएंगे बारह सौ अस्सी गुने सात सौ बीस, ठीक है, ओके करते हैं। और दोस्तों यहीं से हम बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम कोई भी एक बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि हमने पिछले वीडियोज़ में इसी बैकग्राउंड को सिलेक्ट किया था। ये बैकग्राउंड वगैरह सब कुछ डाउनलोड करना मैं आप सभी को सिखा दिया हूँ, ठीक है। तो आप सब ये सब सीख गए होंगे, तो इसीलिए मैं फटाफट से बता रहा हूँ, ठीक है। आपको बैक बटन पर एक बार क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इंसिट पे जाना है, जंगल में जाना है, कस्टम में जाना है और यहाँ से आप लोगों को वीर का कैरेक्टर सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बिगिनर लेवल में मैंने जो आप लोगों को चलाना सिखाया है उसमें मैंने आपको यही सीन यही बैकग्राउंड था, बिल्कुल ही सेम टू सेम है, लेकिन इसमें थोड़ी सी एडवांस लेवल में हम आपको कैरेक्टर को चलाना सिखाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, कैरेक्टर को अच्छे से सेट कर लेना है। जैसे कि चलो मैं कर लेता हूँ और यहीं से हम शुरू करेंगे। देखो फर्स्ट एक, एक पैर जो है ना आगे करना है और एक पैर को करना है पीछे, ठीक है, देखते जाओ, ठीक है। एक हैंड को करना है आगे और एक हैंड को करना है पीछे, थोड़ी सी ऐसे करना है, ठीक है। ये देखो ऐसा दिख रहा है, ठीक है। ये अभी वन फ्रेम पे है, आपको फ्रेम व्रेम सब समझ में आ गया होगा, लेकिन ये अभी वन फ्रेम पे है, ठीक है। अब अब दोस्तों एक फ्रेम बढ़ाएंगे, ठीक है। ये देखिए एक फ्रेम बढ़ा दिए, दो हो गया फ्रेम। अब हम क्या करेंगे, जो ये थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ और आपको समझाता हूँ। ये देखिए ये हो गया। और ये जो पैर है, ये जो अभी आप पैर देख रहे हो, इसको करना है आपको सीधा, ठीक है। चलो मैं करके दिखाता हूँ। ये देखो ऐसे करना है आपको सीधा और इसको यहाँ पर ला देना है, ठीक है। ध्यान से देखना। अब दोस्तों यहाँ पर ला गए हैं। अब दोस्तों आपको एक शेडो दिख रहा होगा, ये जो आपको शेडो यहाँ पर दिख रहा है ना, ये वाला शेडो, इसी का पैर का, इसको क्या करना है ना, कैरेक्टर को ऐसे करके यहाँ पर ये पैर जो है ना इसको यहीं पर ला देना है, ठीक है। ध्यान से देखना, जो हमने पहले पैर को सीधा किया है उसी देखो यहाँ पर सीधा किए थे आ गया था, फिर हम यहाँ पर रख देंगे, ठीक है। अभी ध्यान से देखते जाओ। उसके बाद दोस्तों ये पीछे वाला जो पैर है ये पीछे वाला जो पैर है इसको हम क्या करेंगे, ऐसे आगे ले जाएंगे, ठीक है। और ये जो दूसरा वाला बोन है, ये वाला बोन, ठीक है, इसी बोन को हम ऐसे करेंगे और थोड़ा सा पीछे करके ऐसे कर देंगे, ठीक है। हमारा पैर का काम जो है कंप्लीट हो चुका है। ये अभी दूसरे फ्रेम पे हो रहा है, एक ही अभी दूसरे फ्रेम पे ही ये सब काम हो रहा है। तीसरे फ्रेम पे कैसे काम करना है वो भी बताते हैं, पहले अभी अभी और भी काम है। तो ये जो हाथ है ना, इसको हमको करना है सीधा यहाँ पर, और ये जो पीछे है ना, इसको करना है हमको यहाँ पर, ठीक है। चलिए इतना समझ गए होंगे आप लोग। अब दोस्तों अब आपको एक फ्रेम बढ़ा देना है, चाहे तो आप जो है मुंडी को ऐसे थोड़ा सा आगे कर सकते हो, मतलब हेड को थोड़ा, ठीक है। अब हम एक फ्रेम, तीन फ्रेम, मतलब तीसरे फ्रेम अब हम कर दिए। अब तीसरे फ्रेम पे काम करना है, ठीक है। ध्यान देना दोस्तों, पिछले फ्रेम में हमारा कैसा था, पिछले फ्रेम में हमारा हाथ जो है, बिल्कुल सटा हुआ था, देखो ऐसे सटा हुआ है, ठीक है। तब हम क्या करना है, ये हाथ पहले आगे था तो इसको करेंगे हम पीछे, ध्यान से देखना, इसको करेंगे पीछे, पहले रहने दो, इसको ऐसे ही छोड़ते हैं, पहले आपको पैर वाला बताता हूँ, ठीक है। ये देखो जो ये पैर मुड़ा है ना, ये पैर मुड़ा है, इसको कर देंगे ऐसे और इसको आगे ऐसे बोन के हिसाब से कर देंगे, ठीक है, ऐसे कर दिए। और इस पैर जो है सीधा है इसको कर देंगे पीछे, ठीक है, और अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे, ध्यान देना। अब देखो इसको, इस कैरेक्टर को हम उठाकर ऐसे उठाकर ये जो है ना लास्ट पॉइंट, ये यहाँ पर मैं आप सभी को दिखाता हूँ, ये जो लास्ट पॉइंट है ये वाला, ठीक है, इसी पे हमको रखना है। ये देखो ऐसे रखना है, ठीक है। ये देखिए पैर वाला काम हमारा कंप्लीट हो गया है। एक बार समझ जाओगे फिर बार बार ऐसे ही करना है, ठीक है। चलिए अब हम प, प, हमने देखा पिछले episode में, देखिए फर्स्ट episode में हमारा हाथ क्या है, आगे है, ऐसे आगे की तरफ है, ठीक है। और सेकंड स्टेप में हमारा हाथ जो है बराबर आ चुका है। और थर्ड, थर्ड फ्रेम पे हमको क्या करना है, इस हाथ को करना है ऐसे पीछे और इसी इस हाथ को करना है ऐसे आगे। अगर आप चाहो तो थोड़ी सी इस, अ, हेड को नीचे कर सकते हो, थोड़े से सर को भी नीचे, अ, बॉडी को भी नीचे कर सकते हो, ठीक है। ये देखो, ठीक है, ठीक है। अब दोस्तों हम एक और फ्रेम बढ़ा लेते हैं। चलिए चौथा फ्रेम पे अब फिर काम करेंगे। सेम वही प्रोसेस है दोस्तों जो हमने यहाँ पर किया था। फर्स्ट, फर्स्ट में जो ये था ना, सेकंड में हमने प्रोसेस किया था, वही सेम प्रोसेस आपको चौथे नंबर पर करना है। करना क्या है, ये जो पैर है आगे वाले पैर को सीधा करना है और इसको बराबर में लाना है ऐसे, ठीक है। ये देखिए, और इसको कर देना है यहाँ पर आगे, और ये जो पीछे वाला पैर है इसको करना है ऐसे और ऐसे मोड़ देना है, ठीक है, ठीक है। सेम प्रोसेस है, आप चाहो तो। और हाथ में भी, हैंड में भी सेम प्रोसेस है। ये देखो इसको कर देना आगे और इसको कर देना है ब-, मतलब सेम, ठीक है। अब एक, एक और फ्रेम बढ़ा देना है। चलिए हमारा चार नंबर फ्रेम, और फिर वही प्रोसेस हमने जो, अ, तीन नंबर में किया था, ठीक है, सेम वही प्रोसेस करेंगे, ठीक है। ऐसे करेंगे हम लोग। चलिए इस जो पैर मुड़ा है उसको आगे करेंगे, इसको पीछे करेंगे, और ये हाथ पहले इधर गया था लेकिन अब हमको करना आगे ले जाना है, इस पर हाथ को इधर करना है, ठीक है।
भाई थोड़ी सी आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन मैं जो बता रहा हूँ ना, एक दो बार ट्राई करना आप लोग भी, ठीक है, समझ जाओगे, ठीक है। ये देखिए ऐसे मैं कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए एक एक फ्रेम और दे देते हैं, और बस करना क्या है, एक फ्रेम सीख जाओगे बस सारी काम हो जाएगा, ठीक है। फिर जैसे देख-, देखिए ऐसे मेरा हाथ हो गया ना, तो ये जो आगे वाला पैर है ये, इसको हम कर देंगे सीधा, इसको ला देंगे यहाँ पर और इसको ऐसे आगे करके इधर मोड़ देंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर रख दिए और हैंड को फिर हम बराबर कर देंगे और इस-, इसको थोड़ा सा उठा देंगे, ठीक है। फिर से हम एक फ्रेम बढ़ा देंगे और ये जो पैर मुड़ा है इसको करेंगे आगे और ये जो सीधा है उसको करेंगे पीछे। ये हाथ पहले किधर था, आगे था, देख लेते हैं कहाँ था भाई, ये आगे था, अब हम इसको करना है पीछे, ठीक है। चलिए ध्यान रहे आगे का पीछा करना है, मैं आप सभी को दिखा ही देता हूँ। अब मैं फटाफट से कर लेता हूँ ताकि आप लोग, मुझे उम्मीद है कि सीख गए होंगे, फिर भी नहीं सीखे होंगे फिर मेरे को व्हाट्सअप मैसेज करना है। अब मैसेज करने से नहीं हुआ, फिर तुमको देखना पड़ेगा भाई, मैं तो मैसेज व्हाट्सअप पे भी ऐसे ही बताऊंगा, तो आपको क्या है कि थोड़ा सा ध्यान लगाकर देखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर ये पीछे था, अब इसको हम कर देंगे आगे ऐसे बराबर, और ये मुड़ा हुआ पैर इसको आगे, ये देखिए ऐसे कर दिए। फिर से हम कर देंगे ऐसे, एक सेकंड, ठीक आगे, इसमें ऐसे रहेगा, पीछे रहेगा, ठीक है। हाँ एक चीज़ तो है इसमें आप लोगों को थोड़ी सी ना, अ, सीखनी पड़ेगी, एक दो दिन लगेगा, आप लोग डेली के डेली काम करोगे फिर आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये मेरे हिसाब से तो बहुत आसान है, आप लोगों को थोड़ी सी आसान नहीं लग रहा होगा क्योंकि आप लोग अभी नए हैं, ठीक है। चलिए ये देखिए मैं कर क्या रहा हूँ भाई, सेम टू सेम काम ही कर रहा हूँ। ये आगे रहेगा, एक सेकेंड, थोड़ी सी गड़बड़ हो चुकी है। ये देखिए आगे, ये हाथ का देखिए आगे है तो फिर आएगा, ये आगे है ना तो फिर ऐसे आएगा, मतलब ये आएगा इसे बराबर में, ठीक है। और एक सेकंड, हाँ बराबर में आने के बाद ये आगे था, आगे था और यहाँ से जाएगा पीछे, ओके, और यहाँ से आएगा बराबर में, ठीक है। चलिए सही हो गया। अब और हम करेंगे पैर को इधर, चलिए ये हो गया, सीधा करेंगे पैर को, इधर मुड़ाएंगे, हो गया, इधर ऐसे कर देंगे, ठीक है। चलिए अब हम थोड़ा सा आप लोगों को प्ले करके दिखाते हैं कि भैया कैसा दिख रहा है हमारा एनिमेशन। ये देखिए बिल्कुल ही इंसानों के जैसा दिख रहा है दोस्तों, ठीक है। अब हम थोड़ा आप लोगों को दोनों का कंपैरिजन करके दिखाते हैं कि दोनों कैसे, पहले जो हमने बिगिनर लेवल का किया था वो कैसा था और अभी जो हमने किया है ये कैसा था।
जी हाँ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये episode एंड ये कैरेक्टर को एडवांस लेवल वाला कैसे चलाना आप लोग सीख गए होंगे। नहीं सीखे होंगे वीडियो को दोबारा देखिए एंड पीछे कर करके देख लीजिए वीडियो को। और दोस्तों अगर आप लोग यहाँ तक सीख गए हैं तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो, आप लोगों ने बहुत कुछ सीख लिया है। यहाँ तक अगर आपने सीखा है तो बहुत कुछ सीख लिया है। अब दोस्तों अगले episode में हम लोग देखेंगे कि कैरेक्टर को दौड़ाएंगे कैसे, ठीक है। हमने कैरेक्टर को चलाना सीख लिया है, लेकिन अब हम कैरेक्टर को दौड़ाना सीखेंगे, ठीक है। चलना सीख गया तो भाई दौड़ना सीख जाएगा भाई, बहुत आसान है, इसमें ज़्यादा ज़्यादा मेहनत नहीं है। लेकिन हाँ, कैरेक्टर को अगले episode में देखेंगे कि चला दौड़ाना कैसे है। तो चलिए मिलते हैं आपको अगले episode में।